Hello everyone, welcome back to my channel. I am Renu और आज हम लोग यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं sign convention for spherical lenses. इससे पहले वाले वीडियो में आप लोग देख चुके हैं sign convention for spherical mirrors. अब हम यहाँ पर ये थोड़ा सा ही डिफरेंस है बस इनमें, तो यहाँ पर आज हम डिस्कस करने वाले हैं स्फेरिकल lenses के लिए Sign convention क्या होते हैं। सो लेट्स we start. सबसे पहले हम बच्चों उसी तरह से यहाँ पर डिस्कस करेंगे कि इस तरह इसमें जो आ, हम साइन पुट करते हैं वो साइन किस तरह से पुट किया जाता है, या you, we और एफ की जो वैल्यू होती हैं वो कॉन्वेक्स लेंस और कॉन्केव लेंस के लिए पॉजिटिव या नेगेटिव किस तरह की होती हैं। तो देखिए यहाँ पर हम सबसे पहले वही एक्स एंड वाई एक्सिस को अगर हम ड्रॉ करते हैं तो यहाँ पर आप देख पाएंगे कि जो भी वैल्यूज आप ले रहे हैं उसके अकॉर्डिंग अगर आप देखें तो एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के अकॉर्डिंग ही होगा सब। सारी जो मेजरमेंट होंगी वो इस सेंटर पॉइंट से होंगी जिसको हम ऑप्टिकल सेंटर कहते हैं। और जैसा कि हमने स्फेरिकल मिरर्स के केस में पढ़ा था उसको पोल कहा जाता है, यहाँ ऑप्टिकल सेंटर कहते हैं इसको लेंस के लिए। और अगर यहाँ से हम मेजरमेंट की बात करते हैं तो इधर की साइड जाने वाली जितनी भी जो भी लाइंस होती हैं या आप कहेंगे कि जो भी मेजरमेंट होते हैं वो हमेशा नेगेटिव होते हैं। और अगर इस साइड के मेजरमेंट की हम बात करें राइट साइड में तो वो हमेशा पॉजिटिव लिए जाते हैं। और अगर हम अपवर्ड डायरेक्शन की बात करते हैं तो वो पॉजिटिव होते हैं। और अगर हम डाउनवर्ड डायरेक्शन की बात करते हैं तो जो भी डिस्टेंसेस होती हैं वो नेगेटिव मेजर की जाती हैं। तो यहाँ पर देखिए हमको ये दो lenses हमने यहाँ पर लिए हैं। This is convex जो कि दोनों साइड से बल्जिंग आउट है। ये आप अच्छे से जानते हैं कि जो कॉन्वेक्स लेंस होता है वो इस तरह से होता है एंड कॉन्केव की अगर हम बात करते हैं तो वो इस तरह से शो किया जाता है। तो ये वाला जो लेंस है यहाँ पर देखिए ओ से लेके अगर हम इनको मेजरमेंट करेंगे तो ये साइड जो होती है लेफ्ट साइड वो नेगेटिव होती है और राइट साइड जो होती है वो पॉजिटिव होती है। ये सब आपको मालूम है। अब यहाँ पर क्योंकि इसकी फोकल लेंथ इधर होती है इसलिए हम कह सकते हैं कि यहाँ पर कॉन्वेक्स लेंस की फोकल लेंथ पॉजिटिव होगी। एफ इस केस में क्या होगा, पॉजिटिव होगा। और अगर यहाँ पर हम बात करते हैं कॉन्केव के केस में तो इसका फोकल पॉइंट यहाँ पर होता है, तो ये जो फोकल लेंथ होती है ये नेगेटिव में मेजर की जाती है। एंड जैसा कि आपको मालूम है यू तो दोनों ही केसेस में कैसा रहता है, नेगेटिव रहता है, क्योंकि ऑब्जेक्ट जो है वो हमेशा लेफ्ट साइड में होता है। और जब भी उसको मेजर करेंगे, यहाँ पर ये देखिए जब भी उसको मेजर करेंगे तो वो जो डिस्टेंस होगी वो कैसी होगी, नेगेटिव होगी। लेकिन ऑब्जेक्ट की हाइट जो होती है, ऑब्जेक्ट की हाइट ये कैसी होती है, पॉजिटिव होती है, क्योंकि ये कहाँ पर रखा हुआ है, प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर। तो ऑब्जेक्ट की हाइट पॉजिटिव ली जाती है। और जो इमेज है अगर वो फॉर्म हो रही है डाउनवर्ड डायरेक्शन में, यानी कि प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे वो फॉर्म होती है तो वो नेगेटिव के फॉर्म में उसको मेजर किया जाता है, यानी एच आई जो होता है वो नेगेटिव होता है। क्लियर? तो इस तरह से आप यहाँ पर इनको देख पाएंगे और जो इमेज फॉर्म होंगी उसके अकॉर्डिंग हम अगर इसकी देखते हैं कॉन्वेक्स की, तो कॉन्वेक्स में मोस्टली जो वी होता है वो पॉजिटिव होता है। एक केस है सिर्फ वहां पर जहां पर वो उसको नेगेटिव होता है जब ये इस साइड में इमेज फॉर्म होती है। लेकिन यहाँ पर अगर हम बात करें इस कॉन्केव लेंस के लिए तो यहाँ पर जो वी है वो क्योंकि सेम साइड में फॉर्म हो रहा है इसलिए वो हमेशा नेगेटिव होता है। क्लियर? तो इस तरह से ये साइन के कुछ रूल्स हैं, इनको देखिए हम राइटिंग में पढ़ लेते हैं कि हमने क्या यहाँ पर क्या शो किया है। तो सबसे पहला पॉइंट जो हमने डिस्कस किया वो था all the distances are measured from optical centre. Optical centre means जो इसका मिड पॉइंट है उसको हम ऑप्टिकल सेंटर कह रहे हैं। सारी डिस्टेंसेज यहाँ से मेजर होंगी and object distance is always negative. Object क्योंकि लेफ्ट साइड में प्लेस किया जाता है, हमने ये पहले भी पढ़ा था कि ऑब्जेक्ट को हम लेफ्ट साइड में प्लेस करते हैं ऑलवेज, तो इसलिए उसकी जो डिस्टेंस होगी उसको हम नेगेटिव शो करते हैं। If the image is same side of the object, अगर इमेज ऑब्जेक्ट के सेम साइड में बन रही है तो वो नेगेटिव होगी क्योंकि यहाँ से मेजर की जाएगी उसकी डिस्टेंस, तो वो हमेशा नेगेटिव होगी। तो सेम साइड में अगर फॉर्म हो रही है तो नेगेटिव होगी। If the image is opposite side of the object, अगर इमेज लेंस के दूसरी साइड में बनती है यानी राइट साइड में बनती है तो इमेज जो होगी वो हमेशा पॉजिटिव होगी। क्लियर? ये आपको समझ में आ गया होगा I think. नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं फोकल लेंथ की, तो कॉन्वेक्स लेंस के लिए फोकल लेंथ राइट साइड में होती है, इसलिए हम इसको क्या कहते हैं, जो एफ है वो क्या होगा, पॉजिटिव होगा। और अगर हम कॉन्केव की बात करते हैं तो उसमें जो फोकल लेंथ होती है वो माइनस में होती है। क्लियर? ये अभी हम डिस्कस कर चुके हैं बिल्कुल क्लियरली। तो I think इसमें आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई होगी और आपको कुछ भी याद करने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ आप ये एक जैसा हम ग्राफ में शो करते हैं ना एक्स वाई एक्सिस, वो बना लीजिए और उससे आपको सारी मेजरमेंट्स पता चल जाएंगी कि अपवर्ड डायरेक्शन क्या है और डाउनवर्ड डायरेक्शन क्या है, राइट साइड डायरेक्शन क्या है और लेफ्ट साइड डायरेक्शन क्या है। Clear? X and Y axis के अकॉर्डिंग ही इसको याद कर लेते हैं। नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं बच्चों यहाँ पर Lens formula. जैसा कि हमने अभी डिस्कस किया, एफ जिसको हम कहते हैं फोकल लेंथ, और वी की अगर हम बात करते हैं तो v is the image distance, और यू तो आपको मालूम ही है, u equals to object distance. तो इन तीनों के बीच में क्या रिलेशनशिप होती है, और ये इसको हम लेंस फॉर्मूले के नाम से जानते हैं। जैसा हमने मिरर फार्मूला भी पढ़ा था मिरर के केस में, यहाँ पर हम लेंस फॉर्मूले की बात कर रहे हैं। तो lens formula is one upon F equals to one upon V minus one upon U. ये I think आपको याद होगा, हमने स्फेरिकल मिरर्स जब पढ़े थे तो वहां पर मिरर्स के लिए जो फॉर्मूला पढ़ा था उसमें एक बहुत माइनर सा डिफरेंस है, यहाँ पर प्लस आता है। यहाँ पर हम सिर्फ क्या यूज कर रहे हैं, one upon F equals to one upon V minus one upon U. तो ये जो माइनर डिफरेंस है वो जो मोस्टली बच्चे बहुत छोटी सी मिस्टेक है एक जो कि एग्जाम में या बोर्ड एग्जाम्स में कर देते हैं, या इस साइन को पुट करने में, और इस साइन को अगर आप गलत कर देते हैं तो आपका जो न्यूमेरिकल है पूरा रॉन्ग हो जाता है। तो यहाँ पर इसमें ध्यान रखना है आपको कि Lens के केस में ये माइनस में आता है। और अगर हम मिरर फॉर्मूले की बात कर लें, एक बार मैं बता देती हूँ आपको यहाँ पर लिखकर कि मिरर फॉर्मूला जो होता है उसमें हम उसको कैसे यूज करते हैं, one upon F equals to one upon V plus one upon U, इस तरह से उसको यूज किया जाता है। क्लियर हो गया सबको? ये आप अच्छे से आ, समझ सकते हैं कि हम इस तरह से उसको यूटिलाइज करते हैं। अब नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं बच्चों magnification क्या होता है। तो magnification का मतलब होता है कि जो इमेज फॉर्म हो रही है किसी भी ऑब्जेक्ट की, तो वो कितनी बड़ी या कितनी छोटी हो रही है, ठीक है। यानी जो ऑब्जेक्ट आपके पास है उसका magnification क्या होगा, यानी कि जो इमेज का साइज है वो कितना बड़ा या कितना छोटा होगा ऑब्जेक्ट से, उसको हम magnification कहते हैं। तो एक्चुअल में इसके लिए जो डेफिनेशन होती है वो क्या होती है, the ratio of height of the image, ratio of height of the image and to the height of object is called magnification. ठीक है, रेशियो है ये हाइट ऑफ इमेज का हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट के साथ, और इसको रिप्रेजेंट किया जाता है एम से। Magnification is M, and इसके लिए हम फॉर्मूला देते हैं m equals to height of image upon height of object, ये इसका फॉर्मूला है। एंड इसको अगर हम हाइट ऑफ इमेज को एच आई से शो करते हैं तो H I upon H O, image, I for image and O for object, H I upon H O, इससे भी इस फॉर्मूले को शो कर सकते हैं। एंड अगर हमारे पास न्यूमेरिकल में वैल्यूज we और यू दी हुई है तो हम उसके अकॉर्डिंग भी ये फॉर्मूले को इस तरह से लिख सकते हैं, m equals to H I upon H O equals to V upon U. So directly अगर आपके पास फॉर्मूला ये आता है और इसमें से कोई तीन वैल्यूज आपको दे रखी हैं तो आप कोई भी फोर्थ वैल्यू को फाइंड आउट कर सकते हैं। क्लियर? मान लो आपके पास v है, u है, h o है, एच आई आपको निकालना है तो आप निकाल सकते हैं। अगर इसी तरह से एच आई दिया हुआ है, एच ओ भी आप निकाल सकते हैं। एच आई एच ओ दे रखे हैं तो आप वी भी निकाल सकते हैं बिना किसी बहुत लंबा उस क्वेश्चन को करने सॉल्व करने की जगह पर आप इस शॉर्टकट फॉर्मूले से वी की वैल्यू निकाल सकते हैं। तो इस तरह से आप इस फॉर्मूले को मोल्ड करते हुए ये सारे वैल्यूज को फाइंड कर सकते हैं। और magnification I think समझ आ ही गया होगा। This is the ratio of height of the image to the height of the object, H I upon H O. Clear? अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट हम डिस्कस कर लेते हैं कि अगर m की वैल्यू नेगेटिव में आती है, m की वैल्यू अगर नेगेटिव में आती है तो इमेज जो बनती है वो रियल एंड इन्वर्टेड होती है।
ठीक है। और अगर m की वैल्यू पॉजिटिव में आती है तो फिर इमेज जो होती है वो इरेक्ट एंड वर्चुअल होती है, ये आपको याद रखना है। तो जब भी आपके पास m की वैल्यू आएगी आप उससे फाइंड आउट कर सकते हैं कि जो इमेज है वो आपकी नेचर में कैसी होगी, तो वो रियल एंड इन्वर्टेड होगी। इसी तरह से अगर पॉजिटिव आती है तो वो उसका जो इमेज का नेचर होगा वो इरेक्ट एंड वर्चुअल होगा। ये आपको मालूम ही होगा, रियल एंड इन्वर्टेड का मतलब जो भी इमेज फॉर्म होगी वो ऐसे बनेगी और रियल होगी, यानी स्क्रीन पे हम उसको ले सकते हैं। और अगर हम बात करते हैं इरेक्ट एंड वर्चुअल की, तो इरेक्ट का मतलब सीधी, ऑब्जेक्ट अगर इस तरह से है तो इमेज भी इसी तरह से फॉर्म होगी और वो वर्चुअल होगी, इसका मतलब हम उसको स्क्रीन पर ऑब्टेन नहीं कर सकते हैं। तो इस तरह से ये magnification और इम्पॉर्टेंट जो दो पॉइंट्स हैं ये आप याद रखिए तो आपके न्यूमेरिकल्स बहुत इजीली सॉल्व हो जाएंगे। Now thanks for watching this video. इसको ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, कमेंट करिए और शेयर भी करिए, जिससे कि आगे आने वाले जो भी वीडियोज़ हैं उनके नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। Thanks for again.